पश्रमंगाल की लड़ाई अब बद्जुवानी के निश्रे स्तर पर पहुच गई है चुनावी युद्ध में कीचड उछला जा रहा है नौबत यह है कि महम्ता बैनर जी पिये मोधी को बेश्रम तो हमेच्छा को जूटा और गुंडा बता नहीं है कि मोधी जो प्रधान मंत्री चुना गया है उसको बंगाल की मुख मंत्री अपना प्रधान मंत्री नहीं मान देखते हैं मंगाल की जंग इतनी धदकी कि अब देश के प्रधान मंत्री पर अब शब्दों से वार हो रहें मंगाल के बवाल में ऐसा उबाला आया कि अब बीम को जेल भेजनी की धमकी दी जा रही मंता बनर जी का क्रोश साथ में आसमान पर है मोदिया में चाह पर उनके हमले दाइरे तोड़ते दिख रहें यह सब इसलिए हो रहा है क्योंकि बीजेपी को बंगाल में वर्चसु चाहिए सिर्फ इसलिए नहीं कि यूपी में नुकसान का ख़द्रा है बलकि इसलिए भी क्योंकि बंगाल में जीट से बीजेपी आरेसस की विचारधारा के विस्तार का रास्ता साफ होगा ना हमारे रोड़्सों होने दिये जाते हैं ना हमारी चुनाव सभाई होने दी जाती है ना हमें टेंट बना दीने जाता है तो एक प्रकार से वहाँ पर टेरर और जुल्म का सहरा लिया गया है टीमसी के गुंडे पीछे सरकार का पूरा प्रशासंद और ममता दिदी का मिजाज ये सम मिलकर के लोग तंत्र के लिए खत्रा प्रदा हुआ है वो बॉखलाई हुए जीस प्रकार का जनाकरो सुनके खिलाब ये साथांट मैनों में उपर कर आया है उससे वो बॉखलाई हुए ये दोनों का कोई equation है क्या राद नीती में उनकी सरकार ढंग से नहीं चल रहे है तो हम विरोध नहीं करेंगे क्या बंगाल में परचार का आखरी दिन है चुनावायोग ने 24 घंटे के गटोती कर दी है लेकिन आखरी दिन आखरी जोरा आजमाईश से साफ है कि ये लड़ाई थमेगी नहीं आगे भी जारी रहेगी आज तक ब्योरो